हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है ashish pandey, आप पढ़ रहे हैं द टॉपिक MASTER अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल पर, जहां पर मिलता है आपको टॉपिक वाइज लेक्चर्स, साथ ही साथ बेटा मिलती हैं आपको बोर्ड की नोट्स। किसी भी टॉपिक को जब आप देखने आते हैं तो उसकी बोर्ड्स की नोट्स भी हम देते हैं और पूरा कॉन्सेप्ट सिखाते हैं ताकि आप बेहतर तरीके से अपनी नोट्स बना सकें और बोर्ड में आपके बेहतर नंबर पाएं। आप करते क्या है ना बेटा कि बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं जहां पर आपको पढ़ाया जाता है, ठीक ठाक सब चीजें हैं, बट दिक्कत इस बात की है कि बच्चा ये नहीं समझ पाता कि मुझे लिखना कैसे। कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया सर, लेकिन लिखें कैसे। तो हम क्या करते हैं, हम कोई भी टॉपिक लेकर आते हैं। सपोज दैट आज मेरा टॉपिक है कि आज मुझे मुख्य फोकस और फोकस दूरी की बात करनी है, वो भी लेंस में। तो मैं आपको नोट्स भी दूंगा, किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे ये भी बताऊंगा और कैसे लिखना है ये भी बताऊंगा, ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस टॉपिक को। टॉपिक का नाम है अवतल तथा उत्तल लेंस, और लेंस में हमें बात करनी है मुख्य फोकस और फोकस दूरी। कल के लेक्चर में मैंने आपको अवतल लेंस कैसे बनता है और उत्तल लेंस कैसे बनता है ये सिखाया था, उसका कॉन्सेप्ट सिखाया था, देन आपको नोट्स दी थी। आज भी बेटा पहले हम कॉन्सेप्ट सीखेंगे, फिर आपको मैं नोट्स तो दूंगा ही दूंगा। तो पहले हम बात करने वाले हैं कि उत्तल लेंस में मुख्य फोकस और फोकस दूरी क्या होती है और किस तरह से इसको डिफाइंड किया जाता है। जरा ध्यान से देखना, मुझे मुख्य फोकस की बात करनी है और मुझे फोकस दूरी की बात करनी है। बेटा क्योंकि ये लेंस है तो लेंस में दो फोकस दूरी होंगी और दो मुख्य फोकस होंगे। यहां पर F1 और F2 की बात करते हैं तो बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, कौन सर F1 है, कैसे लिखेंगे। तो सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं, आप अच्छी तरीके से चीजों को समझिएगा। ओके ठीक है। जो ये आपको लेंस दिख रहा है बेटा, ये जो आपको आकृति दिख रही है, ये कौन सा लेंस दिख रहा है बेटा? ये उत्तल लेंस दिख रहा है। अरे बच्चों जल्दी बताओ कौन सा लेंस है ये? ये बेटा उत्तल लेंस है। तो उत्तल लेंस ऐसा होता है, किनारों से पतला और बीच में मोटा, कल सिखाया था आपको। अब अगर मैं इसके फोकस की बात करता हूं, अगर मैं इसके फोकस की बात करता हूं तो कल की थोड़ी सी क्लास को अगर आप याद रख करेंगे तो आपको एक बात पता चलेगी कि लेंस बेटा दो गोलीय लेंसों से मिलकर बने होते हैं। एक गोला ये बना दिया और एक गोला इसका ये बना दिया, ये दो गोलीय हो गया। ओके ठीक है। मैंने कहा इसके सेंटर वाले पार्ट को, इस गोले के सेंटर वाले पार्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी वक्रता केंद्र बोलते हैं, और इसके भी सेंटर वाले पार्ट को वक्रता केंद्र बोलेंगे। यानी यहां पर तो वक्रता केंद्र भी दो हो गई। हाँ, इसका नाम दे देते हैं C1 और इसका नाम दे देते हैं C2, इसका नाम दे देते हैं C2। अब इसको हटा देते हैं, गोले को हटा देते हैं। गोले का कोई काम नहीं है, गोले का केवल इतना काम था कि आपको यह पता चल जाए कि ये दो गोलों से मिलकर बना हुआ है, इसीलिए सब कुछ इसका दो दो होता है। यानी वक्रता, वक्रता ये क्या है? वक्रता केंद्र है। तो वक्रता केंद्र C1 और C2 हो गया। अब आपको पता है कि फोकस क्या होता है।
अब आपको ये पता है कि फोकस क्या होता है। फोकस को अगर आपको समझना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो आपको वक्रता केंद्र दिख रहा है और ये जो सी, इसको सी से नहीं इंडिकेट करेंगे बेटा, इसको ओ से इंडिकेट करते हैं, ओ से। रुको एक मिनट, इसको ओ से इंडिकेट कर लेंगे, नहीं तो सी और सी मिल जाएगा फिर। इसको प्रकाशिक केंद्र कहते हैं और इसको भी बेटा प्रकाशिक केंद्र कहते हैं, कल के लेक्चर में बताया था मैंने आपको। तो ये क्या है, प्रकाशिक केंद्र है, और ये भी क्या है, प्रकाशिक केंद्र है। यानी प्रका-, प्रकाशित केंद्र और C1 के बीच में क्या बनेगा, फोकस बनेगा। यानी यहां पर क्या बनेगा बेटा जी, यहां पर फोकस बनेगा। अरे बच्चों ध्यान से देखो, यहां पर क्या बनेगा, फोकस बनेगा। तो यहां पर भी क्या बन जाएगा बेटा, फोकस बन जाएगा। तो यहां पर भी बेटा, अभी इसकी बात नहीं करना है, पहले इसको सजा लेते हैं फिर इसको सजा लेंगे। क्या ये बात आपको समझ में आई क्या? हाँ। अब लेकिन यहां पर फोकस दो होते हैं, F1 और F2, यानी उत्तल लेंस का प्रथम फोकस और उत्तल लेंस का द्वितीय फोकस। जरा ध्यान से देखो, यहां पर एक F है, यहां पर दूसरा F है। तो किसे हम प्रथम फोकस कहेंगे और किसे हम द्वितीय फोकस कहेंगे, उन चीजों को बेटा समझ लेते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अरे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूं कि किसको हम प्रथम कहेंगे, किसको हम द्वितीय कहेंगे। तो अगर मैं इस फोकस से ऐसे किरणों को गुजारूं, ऐसे ऐसे किरणों को गुजारूं ऐसे, तो ये किरणें बेटा मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएंगी, ये किरणें मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएंगी। तो जब, जब किरणें ऐसे निकलें और मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएं, तो बेटा इस वाले फोकस को क्या कहेंगे, इस वाले फोकस को प्रथम फोकस कहेंगे। बच्चों क्या कहेंगे, इसको हम प्रथम फोकस कह देंगे। क्या कह देंगे, प्रथम फोकस कह देंगे। यानी जब प्रथम कोई फोकस से किरणें निकलें और वो मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएं, तो उस फोकस को क्या कहेंगे, अरे बच्चों उस फोकस को क्या कहेंगे, उसको हम प्रथम फोकस कह देंगे। अभी मैं डिटेल में और क्लियर करूंगा चीजों को, ठीक है, अभी मैं लिखवा कर क्लियर करूंगा। तो ये क्या हो गया, प्रथम फोकस हो गया। अब अगर मैं द्वितीय फोकस की बात करता हूं बच्चों, अगर मैं किसकी बात करता हूं, द्वितीय फोकस की, तो चलो आओ यहां पर एक एफ बना देते हैं और यहां पर एक एफ बना देते हैं, ऐसे करके आपको पता ही कैसे बनाया हमने, ठीक है। यहां पर एक एफ बना देते हैं और ये क्लियर हो गया कि आपका ये F1 है, क्लियर हो गया कि ये F1 है। क्या हो गया बेटा, ये चीज क्लियर हो गई कि ये क्या है, ये F1 है। तो अगर, अगर मुख्य अक्ष के समांतर किरणें आ रही हों, ऐसे किरणें, जरा ध्यान से देखना बेटा जी, ऐसे किरणें मुख्य अक्ष के समांतर किरणें आ रही हों, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके मुख्य अक्ष के समांतर किरणें आ रही हों और ये सारी किरणें किसी एक बिंदु पर गिरे, ये सारी किरणें किसी एक बिंदु पर गिरे, तो बेटा इस बिंदु को क्या कहते हैं, इस बिंदु को द्वितीय फोकस कहते हैं। इसको क्या कहेंगे, इसको बेटा सेकंड वाला फोकस कह देंगे, दूसरा वाला फोकस कह देंगे। तो दोनों में आपको कुछ चीजें दिख रही होंगी कि एक में क्या हो रहा है, एक में फोकस से किरणें निकल रही हैं और एक में फोकस पर गिर रही हैं किरणें, यही दोनों में डिफरेंस है। अगर ऐसा हो तो इसको हम प्रथम फोकस कहेंगे और इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम द्वितीय फोकस कहेंगे। यानी मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली आपतित किरणें अपवर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर मिलती हैं उसे द्वितीय फोकस कहते हैं। और जिस बिंदु, अगर कोई बिंदु से किरणें निकल रही हैं और अपवर्तन के पश्चात वो मुख्य अक्ष के समांतर हो जा रही हैं तो उस बिंदु को हम उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस का प्रथम फोकस कहते हैं। इतनी बात आपको क्लियर हो गई क्या? जो बातें मैंने बताई इनको जरा ध्यान से लिख लें, और यहां तक की बातें आपको क्लियर होनी चाहिए कि इसको मैंने क्या नाम दिया है बेटा, इसको मैंने कहा है कि ये F1 है और इसको मैंने कहा है बेटा जी कि ये क्या है, ये F2 है। और मैंने पहचान बताई कि अगर किरणें, अगर मैं शॉर्टकट में बताऊं, अगर किरणें इधर से निकल रही हों बेटा और मुख्य अक्ष के समांतर हो जा रही हों तो इसको आप प्रथम फोकस कहेंगे। और अगर किरणें, अगर किरणें, अगर किरणें बेटा क्या हो रही हों, किसी फोकस पर, बिंदु पर मुख्य अक्ष के समांतर आ रही किरणें इस बिंदु पर आती हुई प्रतीत हों या प्रतीत कहे आती हुई दिखें, तो इस फोकस को मैं क्या कहूंगा, इसको बेटा मैं सेकंड फोकस कह दूंगा। क्या कह दूंगा, सेकंड फोकस कह दूंगा। अब इन्हीं बातों को हम लिख लेते हैं। जैसे बेटा मैं लिखवा रहा हूं ना, आपको वैसे ही नोट्स बनानी है, क्योंकि ये बेटा बोर्ड की नोट्स हैं, बोर्ड में हमें ऐसा ही लिखना है। और डायग्राम अभी मैं बनवाता हूं। मैंने क्या बताया जरा ध्यान से देखना। पहले नंबर में मैंने क्या बताया कि उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष पर स्थित वह बिंदु जिससे चलने वाली प्रकाश की किरणें अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं, उसे उत्तल लेंस का प्रथम फोकस कह देते हैं। यानी अगर इस डायग्राम को आप देखें तो अगर इस बिंदु से, अगर इस बिंदु से कोई भी किरणें ऐसे जा रही हैं, ऐसे कोई किरणें जा रही हैं और बेटा अपवर्तन के पश्चात ये ऐसे मुख्य अक्ष के समांतर हो जा रही हैं, ऐसे मुख्य अक्ष के समांतर हो जा रही हैं, तो इन किरणों को, इन किरणों को क्या कहेंगे? अरे किरणों को नहीं, इस बिंदु को क्या कहेंगे? इस बिंदु को बेटा हम कहेंगे F1। क्या कह देंगे? F1 कह देंगे। और मुख्य अक्ष क्या है बेटा? ये यहां पर ये मुख्य अक्ष है, ये बेटा मुख्य अक्ष है आपका, ये जो लाइन आपको दिख रही है ये मुख्य अक्ष है। और बेटा इसको फिर से कह रहा हूं, इसको सी से ना करके आप इसको ओ से इंडिकेट कर लिया करिए, ओ से, ताकि चीजें क्लियर हों कि हाँ वैसे कई बुकों में सी भी लिखा रहता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पर वक्रता केंद्र को भी सी से लिखते हैं, इसीलिए इसको प्रकाशिक केंद्र को, इसको क्या बोलेंगे, इसको हम प्रकाशिक केंद्र बोलेंगे, प्रकाशिक केंद्र बोलेंगे। कल बताया था बेटा, प्रकाशिक केंद्र बोलेंगे और इसे हम ओ से निरूपित करते हैं।
किससे निरूपित करते हैं? ओ से निरूपित करते हैं। तो बच्चों इतनी बात समझ में आ गई क्या? इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो तो बोर्ड वाली नोट्स को, अरे जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसको आपने लिख लिया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और उत्तल लेंस के द्वितीय फोकस की बात करते हैं। उत्तल लेंस के द्वितीय फोकस की बात करते हैं। तो मैंने आपको द्वितीय फोकस में सिखाया कि अगर कोई किरणें, कोई किरणें मुख्य अक्ष के समांतर जा रही हों, कोई भी किरणें मुख्य अक्ष के समांतर जा रही हों, तो अपवर्तन के पश्चात वो किसी एक बिंदु पर मिलती हैं, किसी एक बिंदु पर मिलती हैं, इस एक बिंदु पर मिल रही हैं, और इसी एक बिंदु को हम क्या कहते हैं, इसी को द्वितीय फोकस कहते हैं, यानी इसको हम F2 कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, F2 कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, F2 कहते हैं। जरा ध्यान से देखो, लाइंस भी देख लेते हैं। मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें उत्तल लेंस में अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती हुई, जिस बिंदु पर मिलती हैं उसे हम द्वितीय फोकस कहते हैं। जरा ध्यान से देखो, ये बेटा आपका क्या है, ये आपका मुख्य अक्ष है। तो मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली आपतित किरणें अपवर्तन के पश्चात जिस बिंदु में मिलती हैं उस बिंदु को हम क्या कहते हैं, उस बिंदु को हम द्वितीय फोकस कहते हैं। और ये उत्तल लेंस के लिए बात हो रही थी। तो बच्चों ध्यान से बताओ, क्या आपको ये दो बातें समझ में आ गई क्या कि प्रथम फोकस कौन है और द्वितीय फोकस कौन है? अरे बच्चों ध्यान से बताओ, समझ में आया क्या? हाँ हाँ सर समझ में आ गया। ये पूरी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब हम किसकी बात करते हैं? अब हम बात करने वाले हैं अवतल लेंस की। किसकी बात करने वाले हैं? अवतल लेंस की बात करने वाले हैं। और इसमें भी दो फोकस होंगे। इसमें भी क्या होंगे बेटा? दो फोकस देखने के लिए आपको मिलेंगे। इसको ओ कर लें, इसको भी ओ कर लें। मैंने भी सी बताया था बट बेटा ओ कर लें, अभी कह रहा हूं ना, क्योंकि ओ में आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कभी। ओके ठीक है। इसमें भी बेटा सेम केस ही है, बट क्योंकि ये अवतल लेंस है, आभासी प्रकृति का होता है, तो थोड़ा सा डायग्राम आपको याद रखने पड़ेंगे। अब कैसे याद रखने पड़ेंगे, जरा ध्यान से देखो। देखो अगर मैं प्रथम फोकस की बात करता हूं तो अगर कोई किरणें ऐसी आ रही हो, जरा ध्यान से देखना, अगर कोई किरणें ऐसी जा रही हो, कोई किरणें ऐसी जा रही हो, दूसरे नंबर में कोई किरणें ऐसी जा रही हो और ऐसी जा रही हो, तो बेटा ये किरणें क्या हो जाएंगी, यूं करके सीधे ये ऐसे निकल जाएंगी, ये ऐसे निकल जाएंगी, ये ऐसे निकल जाएंगी और ये ऐसे निकल जाएंगी, ठीक है। लेकिन लेकिन होगा क्या कि ऐसा लगेगा, ऐसा प्रतीत होगा बेटा, ऐसा प्रतीत होगा कि ये जो किरणें हैं ना, ये किसी एक बिंदु की तरफ जाती हुई इंडिकेट हो रही हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि कोई एक बिंदु की तरफ ये जाती हुई इंडिकेट हो रही हैं, जबकि जा नहीं रही है बेटा, आभासी प्रकृति है। तो इस बिंदु को, अरे इस बिंदु को क्या कहेंगे, जरा ध्यान से देखना। अरे बेटा जी इस बिंदु को क्या कहेंगे, इसे हम, इसे हम कहेंगे कि ये प्रथम फोकस है, F1 है ये।
अरे जरा ध्यान से देखो, ये क्या है, ये F1 हो गया, ये किरणें आ रही हैं, ये अपवर्तित हो जा रही हैं, और ये बेटा प्रतीत हो रही हैं, यहाँ पर लिख लो, ये क्या हो रही हैं, ये प्रतीत हो रही हैं। ये क्या हो रही हैं बेटा, ये प्रतीत हो रही हैं, ना कि ऐसा हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि किरणें जब आ रही हैं तो किरणें इसी तरफ चली आ रही हैं, ऐसा लग रहा है, लेकिन किरणें तो ऐसे अपवर्तित हो जा रही हैं, इस तरफ आ वा नहीं रही हैं, बट लग रहा है, प्रतीत हो रहा है। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम F1 कह देंगे। बच्चों क्या कह देंगे, इसको हम F1 कह देंगे। अरे समझ में आया क्या, इसको हम F1 कह देंगे। दूसरी बात जरा ध्यान से समझना, दूसरी बात ध्यान से समझना, समझोगे ना? ठीक है, समझेंगे सर, आप समझाइए। तो चलो फिर आ जाओ, समझते हैं। अगर कोई किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आ रही हो, देखो ये किरणें फोकस की तरफ आ रही थी लेकिन गई नहीं, मुड़ गई, और ये वाली किरणें मुख्य अक्ष के समांतर चल रही हैं, ऐसे चल रही हैं बेटा, ऐसे चल रही हैं, ऐसे चल रही हैं, ये वाली ऐसे जा रही है, ऐसे। तो बेटा होगा क्या कि इनका अपवर्तन होगा। अपवर्तन में आपको पता है कि मार्ग बदल जाते हैं, हमने सीखा है अपवर्तन में। तो बेटा ये ऐसे अपवर्तित हो जाएंगे, ऐसे करके ऐसे अपवर्तित हो जाएंगे, ऐसे, और ये हो जाएंगी ऐसे और ऐसे अपवर्तित हो जाएंगी। यानी ये बेटा ऐसे जा रही थी और ये ऐसे अपवर्तित हो गई। बेटा ये निशान, ये जो मैं चिन्ह बना रहा हूं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है बनाना, इनकी दिशा दिखाना वेरी इंपॉर्टेंट है। ऐसे हो जाएंगी। लेकिन ऐसा लगेगा जब मैं इस तरफ खड़ा होकर देखूंगा तो मुझे ऐसा प्रतीत होगा ना, ऐसा मुझे प्रतीत होगा, प्रतीत होगा मतलब लगेगा, एक्चुअल में नहीं होगा। मुझे यहां से लगेगा कि ये जो किरणें इस तरफ जा रही हैं ये एक्चुअल में ऐसे नहीं आ रही हैं, ये लगेगा कि ऐसे किसी एक बिंदु से आ रही हैं, ऐसे ऐसे लगेगा जैसे ये किसी एक बिंदु से आ रही हैं, ऐसे करके किसी एक बिंदु से आती हुई लगेंगी, ये ऐसे करके किसी एक बिंदु से आती हुई लगेंगी। यानी इस बिंदु को, अरे बोलो, इस बिंदु को मैं F2 कहूंगा। क्या कहूंगा? F2 कहूंगा। तो इसका F2 इधर है, इसका F1 इधर है। अवतल लेंस में हमने देखा कि इस तरह है, लेकिन उत्तल लेंस में जस्ट अपोजिट था। जिन्होंने ध्यान से देखा होगा, लेक्चर को अटेंड किया होगा, उनको समझ में आ रहा होगा। जरा ध्यान से देखना, ये डायग्राम समझना थोड़ा सा बच्चों के लिए टफ पड़ जाता है। अच्छी तरीके से वीडियो को देखोगे सारी बातें आपको समझ में आएंगी। ये किरणें इस तरफ आ रही हैं लेकिन अपवर्तित होंगी तो बेटा समांतर हो जाएंगी, लेकिन ऐसा लगेगा कि हाँ इस तरफ आ रही हैं। और ये किरणें बेटा इस तरफ से परिवर्तित होने के बाद ऊपर की तरफ जा रही हैं, लेकिन जब ऊपर कोई इंसान देखेगा उसे ये नहीं पता चलेगा कि इधर से किरणें आ रही हैं, उसे ये लगेगा कि किरणें इधर से कहीं आ रही हैं, इधर से कहीं आ रही हैं। तो इसको हमने क्या कह दिया, इसको हमने F2 कह दिया। क्या कह दिया? F2 कह दिया। क्या ये बातें आपको समझ में आई कि कौन सा मुख्य फोकस F1 है और कौन सा मुख्य फोकस F2 है?
समझ में बात आई क्या? तो आ जाओ इसकी नोट्स लिखते हैं, आ जाओ इसकी नोट्स लिखते हैं और चीजों को समझते हैं। डायग्राम भी क्लियर कर लेंगे एक बार और बनाकर, ठीक है। चलो जरा ध्यान से समझना। अवतल लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित वह बिंदु जिसकी ओर आने वाली प्रकाश की किरण, प्रकाश की किरणें लेंस से अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं। कहने का मतलब यह है कि किरणें ऐसे आ रही थी, जरा ध्यान से देखना, एक किरण बनाऊंगा, किरण ऐसे आ रही थी, रुको इसको सही करने दो, और किरण बेटा ऐसे आ रही थी, तो होना यह चाहिए था कि ये किरण आगे जाती, ये करके ऐसे मिल जाती यहां पर, लेकिन होगा क्या, ऐसा होगा नहीं, ऐसा नहीं होगा। ये किरण ऐसे बेटा ऐसे अपवर्तित हो जाएगी, ऐसे करके ये किरण, रुक जाओ इसको बना ही देता हूं, बार बार हो जा रहा है गलत। ऐसे करेंगे, ये किरणें लगेंगी कि यहाँ पे आ रही हैं, बट ये किरणें बेटा ऐसे अपवर्तित हो जाएंगी, ऐसे कुछ हो जाएगा। तो इस बिंदु को क्या कहेंगे, इसको हम F1 कह देंगे, F1 कह देंगे। किरणें लग तो रहा था कि F1 में आएंगी, लेकिन क्योंकि बेटा उनका अपवर्तन होगा, सीधे तो नहीं जा सकती, तो उनका अपवर्तन हो गया, किरण मुड़ गई और ऐसा प्रतीत हुआ कि F1 पर आ रही है, तो हमने इसको क्या माना, इसको हमने प्रथम फोकस मान लिया। क्या मान लिया, प्रथम फोकस मान लिया। लाइंस आपके सामने है, जल्दी से छाप लो। अरे लाइंस आपके सामने है, जल्दी से छाप लो, और छाप लिया हो तो आगे बढ़ो, अरे छाप लिया हो तो आगे बढ़ जाओ, ठीक है। चलो आ जाओ देखते हैं। अब हम देखते हैं अवतल लेंस का द्वितीय फोकस क्या होता है। अवतल लेंस का द्वितीय फोकस क्या होता है, तो बेटा जी क्या होता है, जरा ध्यान से समझना। इसमें क्या लिखा हुआ है, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली किरणें अवतल लेंस से अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं उस बिंदु को द्वितीय फोकस कहते हैं। उस बिंदु को क्या कहते हैं, द्वितीय फोकस कहते हैं। तो बच्चों ध्यान से समझना इस डायग्राम को जो मैं बनाने जा रहा हूं। ये मुख्य अक्ष के समांतर किरणें ऐसे चल रही थी, ये मुख्य अक्ष के समांतर किरणें ऐसे चल रही थी, ये मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली किरणें हो गई। अब हुआ इनका अपवर्तन, तो किरणें अपवर्तित हो गई, एक किरण बेटा इधर चली गई और एक किरण बेटा जी इधर चली गई, इधर चली गई, एक किरण इधर चली गई और एक किरण इधर चली गई। और जो आदमी इधर खड़ा है उसको लगा कि ये जो किरणें हैं ना ये ऐसे नहीं आ रही हैं, उसको लगा ये किरणें यहाँ कहीं एक बिंदु से आ रही हैं, इस कहीं एक बिंदु से आ रही हैं, और इस बिंदु को बेटा हम क्या कहेंगे, इसको हम F2 कह देंगे। अरे बच्चों ध्यान से देखो, इसको हम क्या कह देंगे, इसको हम F2 कह देंगे, यानी अवतल लेंस का द्वितीय फोकस कह देंगे। क्या कह देंगे बच्चों, अवतल लेंस का द्वितीय फोकस कह देंगे। क्या इतनी बातें आपको समझ में आई कि कौन सा प्रथम फोकस है और कौन सा द्वितीय फोकस है? अब आ जाओ दूरी की बात कर लेते हैं एक बार। दूरी समझना आसान है तो आ जाओ दूरी समझ लेते हैं कि ये फोकस दूरी होती क्या है, फोकस दूरी होती क्या है इसे समझ लेते हैं। बेटा फोकस दूरी ना आपको ऐसे ही याद रखना है, देखो जरा ध्यान से समझना, मैं एक में समझा दे रहा हूं, दूसरा अपने आप आपको आ जाएगा, तो कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं है।
आपको यह पता चल गया कि यहां पर कौन होगा, F2 होगा, और यहां पर कौन होगा, F1 होगा। ये किसके लिए है, अवतल, अवतल लेंस के लिए है, F1 होगा। तो जब दूरी पूछे ना तो फोकस से प्रकाशिक केंद्र तक की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। ये हो गया आपका फोकस, ये हो गया आपका प्रकाशिक केंद्र, यानी यहां से यहां तक की दूरी को बेटा फोकस दूरी कहते हैं और इसे स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं। और इसी को क्या कहेंगे, इसी को बेटा कह देंगे फोकस दूरी, फोकस दूरी कह देंगे इसको हम। यानी अगर कोई पूछे कि प्रथम फोकस दूरी क्या है तो आप कह देंगे कि प्रथम फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच की दूरी को प्रथम फोकस दूरी कहते हैं, और द्वितीय फोकस तथा प्रकाशिक केंद्र तक की बीच की दूरी को द्वितीय फोकस दूरी कहते हैं। कोई डाउट इसमें आपको नहीं होगा क्योंकि सारी बातें क्लियर कट आपके सामने हैं। तो इस तरह से आप फोकस दूरी बता देंगे। वैसे हमेशा आपसे कभी फोकस दूरी पूछा नहीं जाएगा बोर्ड में, जब भी पूछा जाएगा तो आपसे यह पूछा जाएगा कि अवतल तथा उत्तल दर्पण में प्रथम फोकस क्या है, द्वितीय फोकस क्या है। ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, मैंने आपको लाइंस भी लिखवा दिया और मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट डिटेल में समझा दिया। अब आपको कहीं पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाय द वे कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट्स ड्रॉप कर सकते हैं। लेक्चर अगर अच्छा लगा हो तो जरूर कमेंट में बताएं कि आपको लेक्चर किस तरह का लगा, कैसे लगा, कैसे बातें समझ में आई, मजा आई कि नहीं आई बेटा, ये सारी बातें आप मेंशन जरूर करें। Thank you so much for watching. मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर पर। Thank you, tata, bye bye बेटा।